हेलो बच्चों, सबको बहुत बहुत गुड इवनिंग। आशा करता हूं आप सब लोग बहुत बढ़िया हैं और neet 2023 की तैयारी भी बहुत बढ़िया तरीके से कर रहे हैं। तो ncert की इस Page By Page series में आप सब लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। और आपको मालूम होगा इस सीरीज के माध्यम से हम लोग ncert के हर एक चैप्टर, हर एक चैप्टर के हर एक पेज, हर एक पेज के हर एक टॉपिक को आसान बनाते हैं, फ्लो चार्ट से समझते हैं और ncert के हर लाइन को तैयार करते हैं, जिस तरीके से आपका जो neet में एग्जाम पेपर जो आए उसमें आप कोई भी गलती ना कर पाए। इसका मतलब यह है कि ncert को 360 डिग्री तैयार करने के लिए जो चीजों की जरूरत है वो हम इस सीरीज में आपके लिए लेकर आए हैं। तो बच्चों आपको याद होगा लास्ट लेक्चर की अगर हम बात करें तो लास्ट लेक्चर में हमने जैव प्रौद्योगिकी यानी biotechnology का सिद्धांत, वो वाला चैप्टर हमने पूरा कंप्लीट कर लिया था। और आज जो जैव प्रौद्योगिकी में हम नया चैप्टर लेकर आए हैं वो जैव प्रौद्योगिकी और उसके अनुप्रयोग है। तो आज का जो चैप्टर है हमारे पास वो है, उसका पहला पार्ट हम पढ़ने जा रहे हैं जैव प्रौद्योगिकी के अनुप्रयोग। मैंने आपको वैसे भी बताया है कि ये जैव प्रौद्योगिकी के दोनों चैप्टर्स, biotechnology के दोनों चैप्टर्स बहुत महत्वपूर्ण हैं। मान के चलिए आप 6 से 8 सवाल जो हैं वो neet में इसमें आपसे पूछे जाएंगे, और वो इसलिए है क्योंकि ये टॉपिक बॉटनी में भी आता है और जूलॉजी में भी आता है, तो आपको अच्छी तरह से इस चैप्टर को तैयार करना पड़ेगा। सिद्धांत यानी जो प्रिंसिपल्स वाला चैप्टर था वो हम कंप्लीट कर चुके हैं। तो आज हम किसकी बात करने वाले हैं, एप्लीकेशन की। अब एप्लीकेशन वाला चैप्टर पढ़ने से लिए और एप्लीकेशन चालू करने से पहले आपको यहां पर सबसे पहले किसकी बात पता होनी चाहिए, जीएमओ। बार बार ये शब्द आपसे जरूर पूछा जाता है, सर ये शुरुआत में ही पूछा जाएगा कि ये जीएमओ क्या है। तो फुल फॉर्म तो हम सबको इसका मालूम है, फुल फॉर्म तो इसका मालूम है बच्चों, जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिजम्स, यानी आनुवांशिक रूप से रूपांतरित जीव। आनुवांशिक रूपांतरित या जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिजम्स को हम कहते हैं जीएमओ। ठीक है। अरे रॉयल गेमिंग प्लेटफॉर्म जी कह रहे हैं सर आपके पढ़ा हुए चैप्टर्स का एग्जाम था स्कूल में और पूरे नंबर आए, तो बहुत बहुत बधाई हो रॉयल गेमिंग जी। तो इसमें एक चीज याद रखिएगा, इसमें आपकी मेहनत है, आप मेहनत करके गए, चीजों को समझ के गए, सीख के गए, तो अच्छे नंबर आपको बहुत बहुत मुबारक हो।
ठीक है गोविंद जी, देखिए बेटा वो भी हम करने वाले हैं। देखो मानव कार्य की, ह्यूमन फिजियोलॉजी, पादप कार्य की सब करा दूंगा। मैंने आपसे बोल रखा है जैसे जैसे एग्जाम्स नजदीक आएंगे आपके लिए वन शॉट भी लेकर आएंगे, और वन शॉट सीरीज में तो हम लोग इलेवेंथ के टॉपिक्स को और बढ़िया तरीके से मतलब जल्द भी जल्दी भी कर लेंगे। ठीक है बच्चों, तो सबसे पहले जीएमओ की परिभाषा याद रखनी है। ये जीएमओ है क्या, परिभाषा क्या है, तो आपको याद रखना है ऐसे ऑर्गेनिजम्स जिसके डीएनए में कोई रूपांतरण किया गया हो, जिसके डीएनए में कोई चेंज किया गया हो। अरे राजू राम जी ने एक बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा है कि सर जब पीसीआर है तो प्लास्मिड जैसे वाहक की क्या आवश्यकता है। बहुत बढ़िया सवाल पूछा है राजू जी ने। राजू जी इसका एक उदाहरण आपको मैं बता रहा हूं। मान लो आपको एक ऐसे डीएनए का, एक ऐसे डीएनए की कॉपी बनानी है, एक ऐसे डीएनए का आवर्धन करना है जिसका क्रम आपको मालूम है। तो जिसका क्रम आपको मालूम है उसका तो आप पीसीआर कर लोगे, लेकिन एक ऐसा न्यूक्लियोटाइड है या ऐसा डीएनए है जिसका न्यूक्लियोटाइड क्रम आपको ज्ञात नहीं है, तो जिसका आपको न्यूक्लियोटाइड क्रम ज्ञात नहीं होगा बेटा उसका पीसीआर नहीं किया जा सकता। ठीक है, तो ये एक सीमा है, एक लिमिटेशन है। जितेंद्र जी ने पूछा है सर यूकैरियोटिक सेल में रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस नहीं होती। बेटा मैंने बार बार बोला है कि जो रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियसेस है वो केवल जीवाणु में पाई जाती है, बैक्टीरिया में मिलती है। यूकैरियोट्स के अंदर रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियसेस नहीं पाई जाती, वो प्राकृतिक रूप से नेचुरली केवल बैक्टीरिया या जीवाणु में मिलती है। ठीक है बच्चों, तो जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिजम्स का मतलब है ऐसे ऑर्गेनिजम्स जिसके जीन में क्या किया गया हो, चेंज किया गया हो, मैनिपुलेशन किया गया हो, परिवर्तन लाया गया हो या रूपांतरण किया गया हो। तो अगर कोई भी ऑर्गेनिज्म है, वो पादप हो सकता है, वो जंतु हो सकता है, वो कोई बैक्टीरिया हो सकता है, वो कोई कवक, तो प्लांट हो, बैक्टीरिया हो, फंगाई हो या एनिमल हो, कोई भी जीव अगर उसके डीएनए में, अगर उसके जीन में आपने कोई परिवर्तन किया है, कोई चेंज किया है, कोई रूपांतरण किया है, तो ऐसे ऑर्गेनिजम्स को हम क्या कहते हैं, जीएमओ। तो याद रखना ये डेफिनेशन NCERT में भी दे रखी है, तो जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिजम्स की परिभाषा याद रखिएगा। ये तो पहली चीज हुई बच्चों। अब दूसरी चीज क्या है कि इस चैप्टर में हमको अनुप्रयोग देखने हैं। ठीक है, आह, अरे चार पांच दिन बाद भूल गए तो बेटा उसको डेली पढ़ो ना यार। देखो हमेशा याद रखना, चीजों को आसान करने के लिए, चीजों को बेहतर याद रूप से याद करने के लिए निरंतरता, कंसिस्टेंसी बहुत जरूरी है।
ठीक है, एक दिन आपने ऐसे 12-14 घंटे पढ़ लिया, लेकिन उसके अगले 2-3 दिन बिल्कुल नहीं पढ़ा, तो नुकसान 2-3 दिन का नहीं है, नुकसान उस पहले दिन का भी है जिस दिन आपने 14 घंटे मेहनत की होगी। तो हमेशा मैं कहता हूँ, जब आप मेहनत कर रहे हो, चीजों को पढ़ रहे हो, तो एक कंसिस्टेंसी, निरंतरता बनाए रखिए। रेगुलरिटी, कंसिस्टेंसी होगी, निरंतरता होगी, तभी आपको बेहतर रिजल्ट मिलेगा। अब देखो बच्चों, सबसे पहला टॉपिक यहाँ पर है कि हम लोग जीएमओज या जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिजम्स, यानी हम सबसे पहले किसकी बात करेंगे, जीएम पादपों की। और जीएम पादपों का अनुप्रयोग या एक, हम सबसे पहले उसकी एप्लीकेशन किसमें देखेंगे, कृषि में। तो जो सबसे पहला टॉपिक NCERT में है, और वो सबसे पहला टॉपिक है कि हम जीएम पादपों की बात करने वाले हैं, जेनेटिकली मॉडिफाइड प्लांट्स की बात करने वाले हैं, और उन प्लांट्स का यूज या उन पादपों का प्रयोग हम कृषि या एग्रीकल्चर में करेंगे। तो अब सुन लेना NCERT में क्या दे रखा है कि पहली बात तो जीएम पादप बनाने का क्या फायदा है, जीएम पादप या कृषि में एग्रीकल्चर बनाने का क्या फायदा है। तो अब उसमें क्या-क्या फायदे हैं आपको ध्यान में रखना है। पहला फायदा तो आपको क्या दे रखा है बच्चों, पहला आपको फायदा दे रखा है कि एबायोटिक स्ट्रेस यानी अजैविक प्रतिबल, जैसे सूखा है, सूखा का मतलब कह दिया ड्रॉट है, सॉइल में ज्यादा लवणता है यानी सैलिनिटी है, तो अगर, अगर कोई भी एनवायरमेंटल फैक्टर्स अनुकूल नहीं है, जिस सॉइल में प्लांट ग्रो कर रहा है उसमें पानी नहीं है, उसमें लवण या सॉल्ट ज्यादा है, तो ऐसे प्लांट्स जो इनके प्रति क्या हो, टॉलरेंट हो, यानी एबायोटिक स्ट्रेस के प्रति क्या हो, सहिष्णुता दर्शाए या टॉलरेंस दर्शाए। तो ऐसे पादप हम किसके द्वारा बना सकें, जीएम पादप। हम ऐसे पादप बना सकें जो लवणता सॉल्ट में भी ग्रो कर सके, हम ऐसे प्लांट्स भी बना सकें जो सूखा होने पर भी वृद्धि कर सके। तो अपने पास याद रखना है, पहला फायदा तो जीएम पादप बनाने का यह है कि ऐसे पादप टॉलरेंट, सहिष्णु हो सकें। किसके लिए? एबायोटिक स्ट्रेस, सूखे लवणता के लिए। फिर दूसरा क्या है बच्चों, दूसरा कारण है कि जो रासायनिक कीटनाशक हैं, मतलब केमिकल पेस्टिसाइड्स हैं, उन पर निर्भरता कम हो सके। केमिकल पेस्टिसाइड्स पर डिपेंडेंसी, निर्भरता कम हो।
और केमिकल पेस्टिसाइड्स पर निर्भरता कम क्यों होगी? निर्भरता या डिपेंडेंसी कम कब होगी? इसलिए होगी क्योंकि आप कीट प्रतिरोधक पादप बनाओगे, क्योंकि आप कैसे प्लांट्स बनाओगे? इंसेक्ट रेजिस्टेंट प्लांट्स बनाओगे। इंसेक्ट रेजिस्टेंट कह सकते हो, पेस्ट रेजिस्टेंट। तो जब आप सोचो, आप जेनेटिक इंजीनियरिंग से ऐसे प्लांट्स बना सकते हो जिनको जो कीट के लिए, पीड़क के लिए इंसेक्ट रेजिस्टेंट हो, तो आपको केमिकल पेस्टिसाइड्स यूज करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। यह दूसरा फायदा है। तीसरा फायदा है पोस्ट हार्वेस्ट लॉसेस को कम करने के लिए। पोस्ट हार्वेस्ट लॉसेस को कम करने के लिए मतलब फल जब पक जाती है फसल, तो फसल पकने के बाद उसकी कटाई होती है। कटा, कटने के बाद जो नुकसान है उसको कम किया जा सके, इसलिए जीएम पादप भी बनाई जाते हैं। फिर चौथा क्या है बच्चों? चौथा, ऐसे पादप बनाए जाते हैं जो मृदा से, सॉइल से बेहतर रूप से मिनरल एब्जॉर्ब कर सकें, जो खनिज का अवशोषण बेहतर रूप से कर सकें, ऐसे जीएम पादप भी बनाए जाएँ। और फाइनली आपको क्या ध्यान में रखना है, ऐसे पादप बनाए जाएँ जो न्यूट्रिशनल क्वालिटी, जिनकी गुणवत्ता जो है, पोषक गुणवत्ता ज्यादा हो, जिसका एग्जाम्पल गोल्डन राइस है। ये पाँचों पॉइंट्स NCERT में है। अरे कुसुम जी ने कहा है सर कल केवीएस के एग्जाम में आपके ही नोट से क्वेश्चंस आए थे। अरे धन्यवाद कुसुम जी, बहुत बहुत धन्यवाद। देखिए बेटा, हमारा उद्देश्य तो यही है कि आपको ऐसे सही तरीके से बता सके चीजों को, चीजों को आसान कर सके और सटीक, कहते हैं ना, एक्यूरेट चीजें बता सके, और वो चीजें बता सके जिससे एग्जाम्स में आपके सवाल गलत ना हो। मैं आपको फिर बता रहा हूं, ये जो NCERT की Page By Page सीरीज है, इसमें जितने चैप्टर्स हम कर चुके हैं उसकी प्लेलिस्ट जरूर देखिएगा, उसकी प्लेलिस्ट को जरूर आप फॉलो कीजिएगा। आपके रिवीजन में और आपके एग्जाम से पहले वो बहुत काम आएँगे, क्योंकि इस सीरीज में शुद्ध NCERT पढ़ाई जाती है, उसके बाहर की कोई चीज नहीं बताई जाती। तो जब आपको ऐसे लास्ट टाइम में रिवीजन चाहिए, NCERT को टिप्स पे करना है, क्योंकि NCERT पर ही हर पेपर आधारित होने वाला है आजकल, तो वो आपका बेहतर तैयार हो जाएगा। तो ये सारे बिंदु, ये पाँचों पॉइंट्स आपको NCERT में दे रखे हैं कि आप कृषि में, आप एग्रीकल्चर में जीएम प्लांट्स क्यों बनाना चाहते हो। तो ये पाँचों पॉइंट्स क्लियर हैं। हम सूखा या लवणता के प्रति प्लांट्स को टॉलरेंट बनाना चाहते हैं, इसलिए रासायनिक कीटनाशक या पीड़कनाशक के प्रति निर्भरता कम करना चाहते हैं ताकि इंसेक्ट रेजिस्टेंट प्लांट्स बनाएँ। कटाई के बाद जो नुकसान है उसको कम किया जा सके, जो खनिज अवशोषण, मिनरल एब्सॉर्प्शन की क्षमता है वो बेहतर की जा सके, और गुणवत्ता, पोषक गुणवत्ता बढ़ाई जाए। बिल्कुल सही, गोल्डन राइस जो विटामिन ए में ज्यादा मात्रा में मिलता है।
तो ये पॉइंट हमारे NCERT में दे रखे हैं बच्चों। ये सारे पॉइंट जो हैं, देखो ये जीएमओ है। सबसे पहले जीएमओ की डेफिनेशन है, ऐसे पौधे, जीवाणु, कवक, जंतु जिनके जीन्स हस्त कौशल द्वारा परिवर्तित किए हैं, जिनके जीन्स में परिवर्तन या मैनिपुलेशन किया गया है, उसको जीएमओ कहते हैं। फिर हमने ये भी देख लिया क्यों जीएम पादप बनाए गए हैं, जीएम पादप बनाने का क्या कारण है जीएमओ का। ये देखो, अजैव प्रतिबलों के प्रति अधिक सहिष्णु, यानी क्रॉप्स को एबायोटिक स्ट्रेस के प्रति टॉलरेंट बना सकें, केमिकल पेस्टिसाइड्स पर कम निर्भरता करनी पड़े। कैसे पादप बनाए जाएं? Pest resistant, post harvest losses को कम किया जा सके, कटाई पश्चात होने वाले नुकसानों को कम किया जाए, मिनरल यूसेज, खनिज उपयोग क्षमता में वृद्धि लाई जाए, और न्यूट्रिशनल वैल्यू या पोषक स्तर में वृद्धि लाई जाए, जिसका एग्जाम्पल क्या है? Golden rice. Royal king master ji ने पूछा है सर रेनिन क्या है? देखो बेटा, दो चीजें याद रखनी है आपको जो आप पूछ रहे हो ना, एक तो होता है R E N I N और एक होता है R E double N I N. दोनों में फर्क थोड़ा सा है, ध्यान से सुन लीजिए। ये जो रेनिन है बच्चों, ये तो एक पाचन एंजाइम है, ये एक प्रोटीन पाचन एंजाइम है जो स्तनधारियों के शिशुओं में मिलती है। तो जो मैमल्स होते हैं, स्तनधारी होते हैं, मैमल्स के इन्फेंट्स में, बच्चों में ये रेनिन एंजाइम मिलती है जो मिल्क प्रोटीन, दूध प्रोटीन केसिन के पाचन में काम करती है। और ये जो रेनिन है एन आई एन वाला, ये एक हार्मोन के रूप में काम करता है, किडनी से निकलता है। तो किडनी से निकलने वाला हार्मोन जो है वो रेनिन है, और अमाशय में प्रोटीन पाचन एंजाइम जो मिल्क प्रोटीन का पाचन करती है उसे R E double N I N renin कहते हैं। ठीक है बेटा। <clears throat> दीक्षित जी ने पूछा है बेटा सर ऑन्कोजीन क्या होती है? तो बेटा कैंसर, कैंसर प्रेरित करने वाली जीन्स या कैंसर इंड्यूस करने वाली जीन्स को ऑन्कोजीन्स कहते हैं। तो अगर कोई भी जीन है जिसमें म्यूटेशन हो गया है और म्यूटेशन होने के बाद उसमें कैंसर उत्पन्न करने की क्षमता आ गई है, तो ऐसी जीन को हम ऑन्कोजीन कहते हैं। ठीक है, चलो तो ये वाला सिस्टम मैंने आपको बता दिया। रेनिन रेनिन में आपने अंतर पूछा था, वो बता दिया है। अब हमारे पास यहां पर उदाहरण पढ़ने हैं।
अब हमारे पास यहां पर जीएम प्लांट्स के उदाहरण या जीएम प्लांट्स के एग्जाम्पल्स हैं, और उसमें सबसे पहला हमारे पास आता है बीटी कपास या बीटी कॉटन। तो अब बीटी कॉटन को कैसे तैयार करेंगे? अमित परिहार जी ने पूछा है सर द्वितीयक संकीर्णन क्षेत्र सेकेंडरी कॉन्स्ट्रिक्शन साइट किसमें पाई जाती है? अमित जी तेरह, चौदह, पंद्रह, इक्कीस, बाईस, पांच ऐसे क्रोमोसोम्स हैं, पांच ऐसे गुणसूत्र हैं जिसमें सेकेंडरी कॉन्स्ट्रिक्शन साइट पाई जाती है, थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन, ट्वेंटी वन, twenty two. ठीक है अमित जी, तो ये पांच ऐसे क्रोमोसोम्स हैं जिसमें द्वितीयक संकीर्णन क्षेत्र होता है और उस द्वितीयक संकीर्णन क्षेत्र को हम नॉर के नाम से भी जानते हैं, न्यूक्लियर ऑर्गेनाइजर रीजन। ठीक है बच्चों, अब देखो बीटी कॉटन के बारे में आपको क्या-क्या बिंदु ध्यान में रखने हैं। सबसे पहले यहां पर आपसे पूछ लिया जाए कि बीटी क्या है, तो बीटी का फुल फॉर्म आप जरूर याद रखिएगा और आपको पता भी होगा। इसे हम कहते हैं थुरेंजिएंसिस, बैसिलस थुरेंजिएंसिस। ये हमारे पास एक जीवाणु है या ये एक बैक्टीरिया है। तो पहला लक्षण तो आपको ध्यान में रखना है कि बीटी क्या है बच्चों। आह, विशाल जी ने पूछा है साइक्लोसिस क्या होती है। देखो बेटा विशाल जी, साइक्लोसिस एक ऐसा लक्षण है जो यूकैरियोट्स में देखा जाता है, प्रोकैरियोटिक कोशिका में नहीं देखा जाता। तो यूकैरियोट जो होते हैं, यूकैरियोटिक कोशिका अगर है और प्लांट सेल ले लेता हूं मैं, तो उसका जो कोशिका द्रव्य है, उसका जो साइटोप्लाज्म है, वो निरंतर गति गति करता रहता है। तो जो साइटोप्लाज्म में जो गति होती है उसे साइक्लोसिस कहते हैं, और ये यूकैरियोटिक सेल का लक्षण होता है बेटा। ठीक है ना। तो आप टॉपिक बीच में पूछना चाहते हैं तो जवाब तो मैं हमेशा दे ही दूंगा। अमित परिहार जी, उन्हीं को सैड क्रोमोसोम्स कहते हैं बेटा। ये जो पांच क्रोमोसोम्स है ना जिसमें द्वितीयक संकीर्णन क्षेत्र पाए जाते हैं, इन क्रोमोसोम्स को सैड क्रोमोसोम्स ही कहते हैं। चलिए अंजलि जी, आपको फायदा हो रहा है तो बहुत बढ़िया, बहुत बहुत धन्यवाद अगर आपको इससे फायदा मिल रहा है, मतलब जो मैं आपको बता रहा हूं वो फायदा दे रही है तो खुशी है, बढ़िया। तो अब सुनेंगे, ये जो जीवाणु है, ये जीवाणु सबसे पहली चीज आपको ध्यान में रखनी है, एक कीटनाशक प्रोटीन बनाता है, इंसेक्टिसाइडल प्रोटीन। ठीक है ना। ये क्या बनाता है, एक कीटनाशक प्रोटीन बनाता है, और इट, इस कीटनाशक प्रोटीन को कोड करने वाली जीन जो है वो होती है क्राइजीन। तो सबसे पहली चीज आपको ध्यान में रखनी है कि ये जो जीवाणु है, ये जो ये जो बैक्टीरिया है, इस बैक्टीरिया के अंदर एक क्राइजीन होती है, और ये जो क्राइजीन है, ये क्राइजीन एक कीटनाशक प्रोटीन बनाती है। ये कीटनाशक प्रोटीन जो है वो किसको नुकसान पहुंचाता है? वो नुकसान पहुंचाता है, ये कीटनाशक प्रोटीन किन किन को हानि पहुंचाता है? कीटों के गण को, लेपिडोप्टेरन्स, कोइलोप्टेरन्स और डिप्टेरन्स। ये तीनों आपको ध्यान में रखने हैं बच्चों, इंसेक्ट्स के गण हैं यानी इंसेक्ट के ऑर्डर हैं। लेपिडोप्टेरन्स में आपके पास क्या आते हैं बच्चों? ये बोल वर्म्स आते हैं, आर्मी वर्म्स आते हैं, बड वर्म्स आते हैं। तो ये जो सारे कृमि हैं, bud worms, army worms, boll worms, ये सब लेपिडोप्टेरन्स में आते हैं। कोइलोप्टेरन्स में बीटल आती है और डिप्टेरन्स में मक्खियाँ और मच्छर आते हैं। इस पे भी सवाल बना सकते हैं बच्चों। और एक चीज आपको और बता दूँ, जंतु जगत की हम बात करते हैं ना जब एनिमल किंगडम, तो एनिमल किंगडम में सबसे बड़ा फाइलम आपको पता होगा कौन सा होता है? आर्थ्रोपोडा। सबसे बड़ा फाइलम आर्थ्रोपोडा होता है। आर्थ्रोपोडा में सबसे बड़ा जो वर्ग है, सबसे बड़ी क्लास है, वो होती है कीट यानी इंसेक्टा। और कीट या इंसेक्टा के बाद जो सबसे बड़ा गण होता है, ऑर्डर, वो होता है डिप्टेरन्स। तो सबसे बड़ा फाइलम आर्थ्रोपोडा होता है, उसमें सबसे बड़ा वर्ग जो क्लास है वो सबसे बड़ा इंसेक्टा, और उसमें भी सबसे बड़ा गण, सबसे बड़ा ऑर्डर जो है वो डिप्टेरन्स है। तो अब ध्यान देखेंगे बच्चों क्या-क्या चीज है। <clears throat> हमने बात की जीवाणु या बैक्टीरिया की, जिसे कहते हैं बैसिलस थुरिंजिएंसिस। ये बैसिलस थुरिंजिएंसिस में क्राइजीन है। क्राइजीन क्या करती है? एक कीटनाशक प्रोटीन या इंसेक्टिसाइडल प्रोटीन का निर्माण करती है, और ये प्रोटीन जो है वो इन कीटों के गण को नुकसान पहुंचाता है। लेपिडोप्टेरन्स, कोइलोप्टेरन्स, डिप्टेरन्स। अब पहला सवाल तो ये है कि ये जो कीटनाशक प्रोटीन है जीवाणु को हानि क्यों नहीं पहुंचाता, बैक्टीरिया को नुकसान क्यों नहीं पहुंचाता? तो आपको ध्यान में रखना है बैक्टीरिया के भीतर ये निष्क्रिय अवस्था में होता है। बैक्टीरिया के भीतर ये एक प्रोटॉक्सिन यानी ये एक निष्क्रिय अवस्था में है, इनएक्टिव स्टेज में होता है, और बैक्टीरिया के अंदर ये निष्क्रिय होता है, इनएक्टिव होता है, इसलिए बैक्टीरिया को नुकसान नहीं होता। बैक्टीरिया को नुकसान इसलिए नहीं पहुँचता क्योंकि बैक्टीरिया जो है उसमें यह विषाक्त प्रोटीन निष्क्रिय अवस्था या इनएक्टिव है। तो फिर क्या होता है? फिर क्या होता है? तो ये सक्रिय कैसे होगा? तो ये जो कीटनाशक प्रोटीन है बच्चों, ये कीटनाशक प्रोटीन कहाँ पहुँचता है? कीटों की मध्य आंत में पहुँचता है।
ये कहां पहुंचेगा? कीटों के मध्य आंत या मिड गट में। वहां पर इसको कैसा पीएच मिलेगा? क्षारीय पीएच। कैसा पीएच मिलता है भाई? एल्कलाइन पीएच या क्षारीय पीएच मिलता है, और इस क्षारीय पीएच पर यह सक्रिय हो जाता है। तो यह भी सवाल पूछते हैं कि ये जो जीवाणु है उसका जो कीटनाशक प्रोटीन है, उसका जो इंसेक्टिसाइडल प्रोटीन है, वो कहां सक्रिय होता है? वो कीटों की मध्य आंत में यानी इंसेक्ट्स के मिड गट में सक्रिय होता है। किस कारण सक्रिय होता है? क्योंकि वहां पर क्षारीय पीएच मिलता है, एल्कलाइन पीएच, और सक्रिय होने पर यह क्या करेगा? मिड गट की जो उपकला कोशिकाएं हैं यानी मिड गट की जो एपिथेलियल सेल्स हैं उसमें छेद उत्पन्न करता है और छेद उत्पन्न करके इंसेक्ट को मार देता है। ये सारे पॉइंट NCERT में हैं, इसको मैं पॉइंट्स में बता रहा हूं। <coughs> तो कीटनाशक प्रोटीन किनको हानि पहुंचाता है ये बता दिया, बैक्टीरिया को नुकसान क्यों नहीं पहुंचाता ये बता दिया, बैक्टीरिया कीटों को हानि कैसे पहुंचाएगा? मध्य आंत मिड गट में जाकर क्षारीय पीएच एल्कलाइन पीएच पे सक्रिय होगा और सक्रिय होने पर उनकी उपकला कोशिकाओं में छेद उत्पन्न करेगा और इससे कीट मर जाएंगे। अब <clears throat> ये तो अपन ने पूरा सिस्टम देख लिया है। अब क्या होता है भाई, इसका यूज कैसे करेंगे? तो हम क्या करते हैं, नेक्स्ट चीज NCERT में दे रखी है कि ये जो क्राइजीन है, ये क्राइजीन और उसका जो कीटनाशक प्रोटीन है, ठीक है, ये जो क्राइजीन है और क्राइजीन का जो कीटनाशक प्रोटीन है वो आपको ध्यान में रखना है, इंसेक्ट ग्रुप स्पेसिफिक है, मतलब वो कीट समूह विशिष्ट होता है। अब इसका क्या मतलब है भाई, ये भी पॉइंट NCERT में है कि जो क्राइजीन है और क्राइजीन से बनने वाला जो कीटनाशक प्रोटीन है वो कीट समूह विशिष्ट है। मतलब इसका मतलब अलग-अलग प्रकार की क्राइजीन होती है और अलग-अलग प्रकार की क्राइजीन और उससे बनने वाला अलग-अलग प्रकार का क्राई प्रोटीन जो है वो अलग-अलग कीटों को नुकसान पहुंचाता है। तो NCERT में ये दे भी रखा है, cry one A B, cry one A B किसके विरुद्ध काम करता है? कॉर्न बोरर के विरुद्ध।
और क्राई वन एसी और क्राई टू ए बी ये जीन किसके विरुद्ध काम करती है? Cotton bollworm. इस पर भी बहुत सवाल बना सकता है neet, ध्यान रखना भाई। ऐसा नहीं है कि कोई भी क्राई जीन जो है, कोई भी क्राई जीन है वो किसी भी कीट के लिए काम नहीं करेगी भाई। एक विशेष प्रकार की क्राई जीन हमेशा एक विशेष कीट के लिए काम करेगी। तो cry one A B corn borer के विरुद्ध काम करती है, क्राई वन ए सी और cry two A B cotton bollworm के विरुद्ध काम करती है। तो आप जो क्राई जीन आपको चाहिए उसको आप पृथक कर लीजिए, उस क्राई जीन को आप क्लोनिंग वाहक से जोड़कर कॉटन पादप में डाल दीजिए, तो आपके पास बीटी कॉटन कैसा पादप बन जाएगा? एक कीट प्रतिरोधक पादप बन गया। कैसा बन गया भाई? इंसेक्ट रेजिस्टेंट प्लांट बन गया। तो बीटी कॉटन कैसा पादप है? Insect resistant. देखो बच्चों, वैसे तो आप कोई भी सवाल पूछोगे उसका जवाब मैं दे दूँगा बेटा, लेकिन I hope आपका उद्देश्य यहाँ पर आकर इस चैप्टर को समझना है और इस चैप्टर का रिवीजन करना है। ठीक है आशा जी, आप लोमाजोम्स जो होते हैं बेटा, पहली चीज तो वह NCERT में है नहीं। लोमाजोम्स एक विशेष प्रकार के कोशिकांग होते हैं जो कवक में मिलते हैं और किसी में नहीं मिलते, कवक में मिलते हैं और इनका कार्य जो है वो बेसिकली कार्बोहाइड्रेट संश्लेषण में होता है। तो कोशिका भित्ति या कार्बोहाइड्रेट संश्लेषण में लोमाजोम्स काम करते हैं, लेकिन लोमाजोम्स का प्रश्न आज तक ना तो पूछा गया है ना कभी पूछा जाएगा, ये दूर दूर तक NCERT से संबंधित नहीं है। ठीक है, और अमित जी I hope अगर आप आए हैं बेटा तो मेरा ये मानना है कि आप सीखने आए होंगे, इस biotechnology का रिवीजन करने आए होंगे। आपने शुरुआत के सारे सवाल पूछे थे, मैं उसके जवाब दे चुका हूं बेटा। I hope मैं चाहूँगा कि आप इस टॉपिक पर ज्यादा ध्यान दीजिए, ये रिवीजन आप कर लीजिए और लास्ट के पांच दस मिनट में आपको जो सवाल पूछना है पूछ लीजिएगा। ठीक है जावेद जी, बेटा सीरीज तो देखिए, सफिशिएंट सीरीज तो तब होती है बेटा जब आप लोग भी मेहनत करो। आप NCERT अगर आप पढ़ रहे हो, NCERT को रिवाइज कर रहे हो, तो मेरा उद्देश्य उस NCERT को आसान बनाना है। तो NCERT तो मोर देन सफिशिएंट होती है, NCERT के बाहर से तो पेपर बनता ही नहीं है neet का, तो और सारे के सारे NCERT के पॉइंट्स हम इस सीरीज में कन्वर्ट कर, कवर कर ही रहे हैं। तो आपको पता ही होना चाहिए कि अगर आपने ये बेहतर तरीके से कर लिया तो इससे बाहर प्रश्न नहीं जाएगा। ठीक है, <coughs> तो बीटी कॉटन सबको क्लियर है भाई, ये हम NCERT से भी देख लेते हैं, ये पॉइंट सब NCERT में भी देख लेते हैं। आ जाओ। <coughs> यहां पर दे रखा है बीटी यानी बैसिलस थुरिंजिएंसिस, हमें पता है एक बैक्टीरिया है। क्या करता है ये बैक्टीरिया जो है, ये ऐसे प्रोटीन बनाता है जो किन किन कीटों को नुकसान पहुंचाता है, लेपिडोप्टेरन्स, कोइलोप्टेरन्स और डिप्टेरन्स, सबके उदाहरण हैं। मक्खी मच्छर वाला समूह डिप्टेरन है, भृंग वाला यानी बीटल वाला कोइलोप्टेरन है, budworm, army worm, bollworm वाला लेपिडोप्टेरन है। ठीक है, फिर आपके पास ये पॉइंट क्या दे रखा है, ये क्रिस्टल्स में एक टॉक्सिक कीटनाशक प्रोटीन है। ये जीवाणु को क्यों नहीं मारता, जीवाणु को क्यों नहीं हानि पहुंचाता, क्योंकि वो एक इनएक्टिव प्रोटॉक्सिन के रूप में पाया जाता है, प्राग जीव विष निष्क्रिय रूप में होता है। तो ये एक्टिव कब होगा, ये सक्रिय रूप में एक्टिव फॉर्म में कब आएगा, एल्कलाइन पीएच। एल्कलाइन पीएच, और एल्कलाइन पीएच पर सक्रिय होने पर यह मध्य आंत मिड गट की एपिथेलियल सेल्स में छेद करता है और उससे डेथ हो जाती है। ये सारे पॉइंट्स जो थे वो हमने यहां पर ये देख लिए। फिर आपके पास ये भी दे रखा है बच्चों, यहां पर दे रखा है बीटी टॉक्सिन जो है वो कीट समूह विशिष्ट होती है, या आपने मिस कर दिया होगा पॉइंट। सर्वाधिक बीट जी विष किश जो है वो कीट समूह विशिष्टता पर निर्भर करती है। कौन कौन सी है, क्राइजीन ये रहा, ये आपके पास क्राई वन एसी और cry two A B cotton bollworm के विरुद्ध काम करती है और cry one A B corn borer के विरुद्ध काम करती है। अरिजीत जी बेटा ये जीवाणु के अंदर निष्क्रिय रूप में इसलिए पाई जाती है क्योंकि जीवाणु के अंदर क्षारीय पीएच नहीं होता और इसको सक्रिय करने पर क्षारीय पीएच चाहिए, क्योंकि क्षारीय पीएच बेसिक पीएच होगा तभी तो इसके बाहर का क्रिस्टल घुल जाएगा और ये सक्रिय हो जाएगा। अनिल जी ये क्राइजीन का ही नाम है बेटा, क्राइजीन के अलग अलग रूप हैं, देखो क्राई वन ए बी है, क्राई टू ए बी है, क्राई वन ए सी है, तो क्राइजीन के अलग अलग रूप हैं, जीन तो क्राई ही होगी। ठीक है बच्चों, यहां तक एक बार कमेंट करके बता दो क्लियर है या नहीं चीज। <clears throat> यहां तक सबको क्लियर है। बीटी कॉटन वाला पूरा सिस्टम जो था वो हमने देख लिया है, बीटी कॉटन वाला पूरा सिस्टम जो है वो हमने देख लिया है। <clears throat> बेटा इकोसिस्टम हम biotechnology कंप्लीट करने के बाद चालू करेंगे, ठीक है ना, जैव प्रौद्योगिकी कंप्लीट कर लेंगे, बायोटेक कंप्लीट कर लेंगे, उसके बाद हम इकोसिस्टम वाला यूनिट, इकोलॉजी वाला यूनिट चालू करेंगे। <clears throat> चलो बढ़िया। अब देखो बच्चों, अब नेक्स्ट हमारे पास क्या आता है, नेक्स्ट आता है हमारे पास एक पेस्ट रेजिस्टेंट टबैको प्लांट।
Pest resistant tobacco plant या जिसको हम कहते हैं पीड़क प्रतिरोधक तंबाकू पादप। अब ये क्या है बच्चों, ध्यान से सुन लेना। <clears throat> स्वर्ण प्रिया जी बेटा कमेंट्स, आपका कौन सा कमेंट नहीं पड़ा बेटा, पूछिए क्या पूछना चाह रहे हैं आप। स्नेहा जी करेंगे बेटा, देखो सारे टॉपिक्स ही करने हैं ना, तो बिल्कुल। आशा जी फ्लेवर सेवर आपके NCERT में नहीं है बेटा, बट फिर भी अगर आप जानना चाहते हैं तो फ्लेवर सेवर जो टमाटर की एक जीएम पादप है, उसमें हम क्या करते हैं, जो उसका पकना है, जो राइपनिंग है, उसको डीले कर देते हैं। तो अगर उसमें राइपनिंग डीले हो जाएगी तो वो लंबे समय तक ताजा रहेगा, और राइपनिंग को डीले करने के लिए उसमें पॉलीगैलेक्टोरोनेस एंजाइम को निष्क्रिय किया जाता है। ठीक है। अरे फहीम जी बढ़िया बेटा, मेहनत करते रहिए, लगातार बने रहिए, तो बिल्कुल बहुत बढ़िया रिजल्ट रहेगा अपना। चलो अब यहां पर आपको क्या ध्यान में रखना है बच्चों, यहां पर सबसे पहली चीज आपको ध्यान में रखनी है, ये जो तबा तंबाकू पादप है, यानी ये जो तंबाकू पादप है उसकी जड़ों को, यानी उसके रूट्स को एक पीड़क, जिसका ना, जो एक नेमेटोड पीड़क होता है, नेमेटोड पेस्ट कह सकते हो या पीड़क कह सकते हो, जिसका नाम क्या है, मेलेडोगाइन इनकॉग्नेशिया। ठीक है ना। तो हमारे पास एक तंबाकू पादप है, तंबाकू पादप की जड़ों को कौन संक्रमित करता है? तंबाकू पादप की जड़ों को एक नेमेटोड पीड़क, नेमेटोड पेस्ट है जिसका नाम है मेलेडोगाइन इनकॉग्नेशा, वो संक्रमित करता है। तो ये जो पीड़क है, ये जो पेस्ट है, वो तंबाकू पादप की जड़ों को संक्रमित कर रहा है। तो अब हम क्या करना चाहते हैं, अब हम पीड़क प्रतिरोधक, इस तंबाकू पादप को इस पीड़क के लिए, इस टबैको को इस पेस्ट के लिए प्रतिरोधक या रेजिस्टेंट बनाना चाहते हैं। तो कैसे करेंगे भाई, इस तंबाकू पादप को पीड़क प्रतिरोधक बनाने के लिए, यानी पेस्ट रेजिस्टेंट बनाने के लिए हम किस तकनीक का इस्तेमाल करते हैं, आरएनएआई, या जिसे हम कहते हैं आरएनए हस्तक्षेप या आरएनए इंटरफेरेंस।
तो आपके पास क्या चीज याद रखनी है, हमने ये देख लिया, तंबाकू पादप था, टबैको प्लांट था, उसकी जड़ों को कौन संक्रमित कर रहा था, एक नेमेटोड पीड़क। उस पीड़क का नाम था मेलेडोगाइन इनकॉग्निटा। अब हम चाहते हैं कि ये जो तंबाकू पादप है वो इस पीड़क के लिए प्रतिरोधक हो जाए, यानी वो पेस्ट रेजिस्टेंट बन जाए। तो पेस्ट रेजिस्टेंट बनाने के लिए, पीड़क प्रतिरोधक बनाने के लिए हम कौन सी तकनीक यूज करते हैं, आरएनए इंटरफेरेंस। अब एक बिल्कुल सिंपल एक फ्लो चार्ट बना के दूँगा, उस फ्लो चार्ट का हर एक बिंदु अगर आपने ध्यान में रख लिया तो मेरी गारंटी है आरएनए इंटरफेरेंस का एक सवाल भी गलत नहीं होगा। <coughs> कैसे, ध्यान आ जाओ। <coughs> यहाँ पर बीच में मैंने डाल दिया, लिख दिया आरएनए इंटरफेरेंस। पहला चीज याद रखना है, आरएनए इंटरफेरेंस को एक और नाम से जाना जाता है एंटीसेंस टेक्नोलॉजी। तो घबरा मत जाना अगर आरएनए इंटरफेरेंस कहीं ना लिखा हो और एंटीसेंस टेक्नोलॉजी लिखी हो, तो आरएनए इंटरफेरेंस को ही एंटीसेंस टेक्नोलॉजी के नाम से जानते हैं। पहली चीज तो ये है। अब दूसरा क्या बिंदु याद रखना है, ये जो आरएनए इंटरफेरेंस है ये क्या है? आरएनए इंटरफेरेंस में हम एक जीन को साइलेंस करते हैं, हम एक जीन को निष्क्रिय करते हैं, मतलब हम एक जीन को काम नहीं करने देते। अब आप बोलोगे क्या है सर? तो हम सबको मालूम है बच्चों, ये आपके पास एक जीन है यानी डीएनए है। ये अनुलेखन के द्वारा क्या करती है, ट्रांसक्रिप्शन के द्वारा एमआरएनए बनाती है, और ये ट्रांसक्रिप्शन एमआरएनए बनने के बाद ट्रांसलेशन के द्वारा प्रोटीन बनाता है। यही मूल सिद्धांत, यही सेंट्रल डॉगमा हमने पढ़ा था। जीन होती है, जीन से अनुलेखन ट्रांसक्रिप्शन से एमआरएनए बनेगा और एमआरएनए अनुवादन प्रोटीन संश्लेषण के द्वारा प्रोटीन बनाएगा। अब आरएनए इंटरफेरेंस में हम एक जीन के कार्य को निष्क्रिय कर रहे हैं, हम कर रहे हैं जीन साइलेंसिंग, जीन का कार्य बंद कर रहे हैं, मतलब जीन को प्रोटीन बनाने से रोक रहे हैं। हम क्या कर रहे हैं, जीन साइलेंसिंग का मतलब है जीन को प्रोटीन बनाने से रोक रहे हैं। तो आरएनए इंटरफेरेंस में जीन से प्रोटीन बनाने को रोकते हैं, रोकते तो हैं किस स्तर पर रोकते हैं? किस स्तर पर? तो आरएनए इंटरफेरेंस है तो आरएनए के स्तर पर ही रोकेंगे। किस स्तर पर रोकते हैं? आरएनए के स्तर पर। और आरएनए के स्तर पर इसका मतलब अनुलेखन के स्तर पर और पश्च अनुलेखन के स्तर पर, याद रखना पोस्ट ट्रांसक्रिप्शन, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज बनाता हूं बच्चों, बता रहा हूं। एमआरएनए बनने के बाद रोकोगे ना, एमआरएनए बनने के बाद रोकोगे, यानी हम पश्च अनुलेखन एमआरएनए बनने के बाद रोकोगे। कैसे रोकोगे? एक द्विरज्जुक आरएनए के निर्माण द्वारा। कैसे रोकोगे? आप एक डबल स्ट्रैंडेड आरएनए बनाओगे, क्योंकि अगर ये एमआरएनए डबल स्ट्रैंडेड आरएनए में बदल जाएगा तो हमने पढ़ा था मॉलिक्यूलर biology में कि द्विरज्जुक आरएनए डबल स्ट्रैंडेड आरएनए प्रोटीन नहीं बना सकता। तो आरएनए इंटरफेरेंस, आरएनए हस्तक्षेप में हम एक जीन को प्रोटीन बनाने से रोकते हैं, हम एक जीन को साइलेंस कर रहे हैं। किस स्तर पर? आरएनए के स्तर पर, यानी पश्च अनुलेखन के स्तर पर, पोस्ट ट्रांसक्रिप्शन के स्तर पर। कैसे? डबल स्ट्रैंडेड आरएनए बनाकर, क्योंकि अगर ये एमआरएनए से डबल स्ट्रैंडेड आरएनए बन गया तो डबल स्ट्रैंडेड आरएनए प्रोटीन नहीं बना पाता। ठीक, अब एक और पॉइंट, ये आरएनए इंटरफेरेंस अपने आप भी होता है। ठीक है, पीड़क प्रतिरोधक में तो हम यूज करेंगे, ये पादप कोशिका के अंदर ही होता है अनिल जी, ये आपके पास प्लांट सेल के अंदर ही होगा, हम अंदर ही करेंगे। ये एक नेचुरल प्रोसेस, प्राकृतिक प्रक्रिया है जिसमें हम कोशिकीय प्रतिरक्षा, सेल्यूलर डिफेंस की बात करते हैं यूकैरियोट्स में। ये पॉइंट भी NCERT में है। ऐसा नहीं है कि ये आप आर्टिफिशियली करते हो, आरएनए इंटरफेरेंस आप खुद भी कर सकते हो लेबोरेटरी में, कृत्रिम रूप से भी कर, की जाती है और ये प्राकृतिक रूप से अपने आप भी होती है। हमारी कोशिकाओं में यूकैरियोटिक सेल में आरएनए इंटरफेरेंस अपने आप भी होता है, प्राकृतिक प्रोसेस भी है जो यूकैरियोट्स में प्रतिरक्षा में काम करता है। काफी बार बाहर का डीएनए अगर हमारे शरीर में आ जाए तो उसको मारने में भी आरएनए इंटरफेरेंस, मतलब मारने का मतलब है उसको प्रोटीन बनाने से रोकने में भी काम करता है। <clears throat> तो इतना सबको समझ आ गया आरएनए इंटरफेरेंस है क्या, किस स्तर पर काम कर रही है और कैसे काम कर रही है डबल स्ट्रैंडेड आरएनए। ये अब इसमें एक चीज क्या है बच्चों, देखो NCERT में ध्यान से पढ़ोगे तो ये लिखा हुआ है कि अगर आप द्विरज्जुक आरएनए बनाना चाहते हो तो आपको द्विरज्जुक आरएनए बनाने के लिए आरएनए का एक स्रोत चाहिए। अगर आप एमआरएनए को डबल स्ट्रैंडेड आरएनए, आप आरएनए को डबल स्ट्रैंडेड आरएनए में परिवर्तित करना चाहते हो ताकि वो प्रोटीन ना बनाए, तो आपको एक आरएनए डालना पड़ेगा बाहर से, आपको एक आरएनए स्रोत चाहिए। तो वो आरएनए स्रोत कहां से मिलेगा भाई? वो आरएनए स्रोत या तो आरएनए वायरसेस से मिलेगा जिनमें आनुवांशिक डीआरएनए है, और या आपको मिलता है ट्रांसपोजॉन से। ऐसे ट्रांसपोजॉन्स जो बीच में आरएनए मध्यवर्ती बनाते हैं, यानी इन्हीं को हम रेट्रो ट्रांसपोजॉन्स भी कहते हैं। ये ट्रांसपोजॉन्स क्या होता है बच्चों? ऐसे डीएनए होते हैं जो एक जगह से दूसरी जगह पर गति कर सकते हैं। अगर कोई डीएनए है जो एक गुणसूत्र से दूसरे गुणसूत्र पर जा सकता है, ऐसा डीएनए है जो एक ऑर्गेनिज्म से दूसरे ऑर्गेनिज्म पे जा सकता है, तो उसको ट्रांसपोजॉन कहते हैं। और जब ऐसे डीएनए आरएनए बनाकर गति करते हैं, आरएनए बनाकर ट्रांसफर होते हैं, तो उसको रेट्रो ट्रांसपोजॉन्स कहते हैं। तो आपको आरएनए चाहिए बच्चों, हमें क्या चाहिए? आरएनए। तो या तो ये ट्रांसपोजॉन से आरएनए ले लो और या आरएनए वायरसेस से आप आरएनए का स्रोत ले सकते हो। तो ये पॉइंट भी NCERT में दे रखा है, आप चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो। <clears throat> RNA interference क्या है, इस पे सवाल बनेगा तो आपको ध्यान में रखना, जीन को प्रोटीन बनाने से रोकने की प्रक्रिया है, जीन साइलेंसिंग की प्रक्रिया है। आ, किस स्तर पर हो रही है आपसे पूछ लिया जाए तो पश्च अनुलेखन के स्तर पर, पोस्ट ट्रांसक्रिप्शन के स्तर पर हो रही है। कैसे हो रही है? जीन को प्रोटीन बनाने से कैसे रोकोगे? तो आपको ध्यान में रखना है द्विरज्जुक आरएनए, डबल स्टैंडर्ड आरएनए के निर्माण द्वारा। और डबल स्टैंडर्ड आरएनए बनाने के लिए आरएनए कहां से लाओगे, आरएनए का स्रोत कहां से मिलेगा? तो वो तो आरएनए वायरसेस से मिलेगा या ट्रांसपोजॉन से मिलेगा। अरे महेंद्र जी बहुत बहुत धन्यवाद। इतना सबको क्लियर है भाई, इतना सबको क्लियर है। अब ये NCERT में भी पॉइंट दे रखा है, वो भी देख लेते हैं बच्चों, आ जाओ। ये रहा अपने पास, ये अब आरएनए क्या दे रखा है, यहां पे दे रखा है एक नेमेटोड है मेलेडोगाइन इनकॉग्नेशिया, ये तंबाकू पादप की जड़ों को संक्रमित करता है। मेलेडोगाइन इनकॉग्नेशिया है तंबाकू की पौधों के जड़ों को संक्रमित करता है। अब हम यहां क्या करते हैं, ये संक्रमण को रोकने के लिए आरएनए इंटरफेरेंस, आरएनए अंतर्क्षेप की प्रक्रिया पर आधारित है। क्या करते हैं ये देखो पॉइंट, आरएनए इंटरफेरेंस सभी यूकैरियोट्स में होता है, कोशिकीय डिफेंस, सेल्यूलर डिफेंस, ससीम केंद्रीय जीनों में कोशिकीय सुरक्षा की एक विधि है, ये भी बता दिया। फिर इसमें करते क्या हैं हम, silencing of a specific RNA due to a complementary double stranded RNA, और वो ट्रांसलेशन को रोक देता है। साइलेंसिंग पूरक द्विसूत्री आरएनए से होने के बाद निष्क्रिय हो जाता है और दूत आरएनए का स्थानांतरण रुक जाता है। फिर अगर आपको आरएनए का स्रोत चाहिए, अगर सोर्स चाहिए, तो आरएनए वायरस से आप ले सकते हो या मोबाइल जो गतिशील ट्रांसपोजॉन्स हैं उससे ले सकते हो। ये सारे पॉइंट्स NCERT में हैं। बिल्कुल अरिजीत जी। <clears throat> साहू जी एप्लीकेशन फॉर्म जब आएगा जब पता चल जाएगा बेटा, अभी तक तो नहीं आया है। अ, वर्षा जी ने पूछा है सर कि आरएनए वायरसेस में आरएनए डबल स्टैंडर्ड होता है क्या? वर्षा जी आरएनए वायरसेस दो तरह के होते हैं बेटा। आरएनए वायरसेस में सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए भी होता है और डबल स्ट्रैंडेड आरएनए भी होता है। ज्यादातर आरएनए सिंगल स्ट्रैंडेड होता है बेटा, लेकिन रियो वायरस है, रोटा वायरस है, वूंड ट्यूमर वायरस है, इनमें डबल स्ट्रैंडेड आरएनए होता है। बाकी आपका जो पश्च विषाणु है, ये कोविड वाला वायरस है, टबैको मोज़ेक वायरस है, पोलियो वायरस है, चिकनगुनिया डेंगू वाला वायरस, ये सारे वायरसेस में genetic material single stranded RNA होता है। ठीक है, क्लियर बच्चों? हाँ अनिल जी, ट्रांसपोजॉन्स को ही जंपिंग जीन्स कहते थे बेटा, बिल्कुल। और इसकी खोज वो बारबरा मैक्लिनटॉक ने की थी बेटा। आरआईएससी अरिजीत जी अभी नहीं बता रहा बेटा, क्योंकि वो NCERT में नहीं दे रखा। डाइसर एंजाइम का योगदान भी होता है इसमें और आरआईएससी संकुल भी काम करता है, लेकिन NCERT में उस, वो नहीं दे रखा है। तो हमारा जो ये सीरीज चल रही है वो NCERT पर ही आधारित है, इसलिए मैंने वहां नहीं बताया। बाकी बिल्कुल सही, डाइसर एंजाइम काम करती है, आरआईएससी संकुल काम करता है, जो, जो आरएनए को एमआरएनए से जुड़ने में मदद करता है। ठीक है बच्चों, तो ये हमने किसकी बात कर ली, आरएनए इंटरफेरेंस वाली तकनीक की। और इसमें हमें पता चल गया कि ये जो नेमेटोड का डीएनए है, ठीक है ना भाई, ये नेमेटोड का डीएनए या नेमेटोड का जीन है, उससे क्या बनेगा? एमआरएनए, और वो एमआरएनए से आपके पास एक संक्रामक प्रोटीन बनेगा और ये प्रोटीन ही संक्रमण उत्पन्न करेगा। तो अब क्या होगा, अगर मैं इस एमआरएनए को द्विरज्जुक आरएनए में बदल दूं, इस एमआरएनए को हम द्विरज्जुक आरएनए में बदल देंगे, डबल स्ट्रैंडेड आरएनए बना देंगे, तो फिर उसका ट्रांसलेशन नहीं होगा, ये प्रोटीन नहीं बनेगा, और अगर नेमेटोड का प्रोटीन नहीं बनेगा तो वो तंबाकू पादप की जड़ों को संक्रमित नहीं कर पाएगा। ठीक है भाई, क्लियर है सबको बात यहां तक? ये वाला सिस्टम आपको ध्यान में रखना है। तो देखो भाई, NCERT में तो तीन ट्रांसजेनिक पादप हैं। गोपाल जी बेटा, ऑफलाइन बैच की जो सारी नोटिफिकेशन और सारी सूचना है ना बेटा, वो आपको मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और उसके अलावा मैंने आपको कल बताया भी था कि 15 मार्च से एक यूनेट स्कॉलरशिप टेस्ट भी हो रहा है उत्कर्ष का, तो अगर आप ऑफलाइन बैच में एडमिशन लेना चाहते हैं तो स्कॉलरशिप टेस्ट को आप जरूर दीजिएगा, उसमें आप स्कॉलरशिप भी मिलेगी आपको और बहुत डिस्काउंट भी मिल जाएगा अगर आप ऑफलाइन बैच ज्वाइन करना चाहते हैं तो। ठीक है भाई, फिर एक गोल्डन राइस तो हमने देख ही लिया था, बट एक बार फिर आपको ध्यान रखना है, जब हम गोल्डन राइस की बात कर रहे हैं, सुनहरे चावल, तो बिल्कुल सही है, गोल्डन राइस जो है वो उसका जो न्यूट्रिशनल क्वालिटी है वो अत्यधिक है या ज्यादा है, और न्यूट्रिशनल क्वालिटी मतलब वो किसमें धनी है, विटामिन ए में। तो विटामिन ए रिच चावल कौन से होते हैं हमारे पास? गोल्डन राइस है। अ, वर्षा जी, आप बोर्ड में अगर आर आरएनए इंटरफेरेंस पे आएगा बेटा तो आप ये आरआईएससी और डाइसर एंजाइम के बारे में मत लिखिएगा बेटा, क्योंकि NCERT में नहीं दे रखा है, इसको लिखने की आवश्यकता बिल्कुल नहीं है। इनफैक्ट डाइसर एंजाइम और आरआईएससी जो संकुल है उसका प्रश्न neet में भी नहीं बनेगा। ठीक है, ये तो जब हम आरएनए इंटरफेरेंस को विस्तार से समझना चाहते हैं तब हम उसकी बात करते हैं, बाकी सिद्धांत के आधार पर, NCERT के आधार पर डाइसर एंजाइम और आरआईएससी संकुल नहीं है। और इस पर मैं आपको फिर बता रहा हूं, इसका आप रिकॉर्डिंग ले लेना, आरआईएससी और डाइसर एंजाइम का सवाल neet नहीं पूछने वाला। <clears throat> ठीक है बच्चों, तो ये हमने किसकी बात कर ली है भाई, ये आरएनए इंटरफेरेंस की बात भी कर ली है। अब हमारे पास देखो, हमने कृषि में अनुप्रयोग तो देख लिए, <clears throat> आशा बेटा, दो जीन का निवेशन इसलिए करते हैं बेटा क्योंकि विटामिन ए को बनाने के लिए बीटा कैरोटीन की जरूरत पड़ती है ना, और बीटा कैरोटीन को बनाने के लिए दो जीन ली जाती है, एक जीवाणु से जी ली जाती है और एक डैल्फोडिल पादप से ली जाती है। दोनों से मिलकर जीन ली जाती है, दोनों जीन से बीटा कैरोटीन बनता है और बीटा कैरोटीन ही आगे चलकर विटामिन ए बनाता है। <clears throat> ठीक है भाई, तो अब हमारे पास किसकी बात करते हैं हम? चिकित्सा में अनुप्रयोग की। अब हम किसमें बात करेंगे? जैव प्रौद्योगिकी का चिकित्सा में अनुप्रयोग, या जिसे हम कहते हैं मेडिसिन में अनुप्रयोग। <clears throat> तो अब आपको ध्यान में रखना है, चिकित्सा की बात करें या अब हम मेडिसिन की बात करें तो इसमें हमारे पास सबसे पहले आती है जेनेटिकली इंजीनियर्ड इंसुलिन। और वो आनुवांशिक अभियांत्रिकी से निर्मित इंसुलिन को हम किस नाम से जानते हैं? ह्यूमुलिन के नाम से जानते हैं। अब यहाँ पर क्या चीज आपको ध्यान में रखनी है, देखो बच्चों दो चीजें हैं इसमें। NCERT में पहले तो यह बता रखा है कि हमारे शरीर में इंसुलिन कैसे बनती है, और फिर बता रखा है कि पहली बार लेबोरेटरी में कैसे आनुवांशिक अभियांत्रिकी से बना हुआ इंसुलिन बनाया गया था। तो इसमें आपको दो चीजें याद रखनी है। सबसे पहले तो आपको इन वीवो, इन वीवो का मतलब आप समझ गए होंगे शरीर के अंदर जीवे अवस्था में इंसुलिन कैसे बनती है। जीवे अवस्था में इन वीवो का मतलब है हमारे शरीर में कैसे बनती है। तो हमारे शरीर में हमारे पास जो इंसुलिन का जीन है, उस इंसुलिन की जीन से क्या बनता है? एमआरएनए। और एमआरएनए से आपके पास सीधा इंसुलिन नहीं बनता, बनता है प्रो इंसुलिन। इस प्रो इंसुलिन में आपके पास ए पेप्टाइड होता है, बी पेप्टाइड होता है, दोनों के मध्य डाइसल्फाइड बंध होते हैं और एक अतिरिक्त सी पेप्टाइड भी होता है। तो हमारे शरीर में जब हमारे बॉडी के अंदर इंसुलिन बनती है तो वो एक निष्क्रिय प्रो इंसुलिन के रूप में बनती है, फिर इसमें रूपांतरण यानी मॉडिफिकेशन होता है और मॉडिफिकेशन से हमारे पास ए पेप्टाइड और बी पेप्टाइड जो आपस में डाइसल्फाइड बंध के द्वारा जुड़ी हैं, उससे आपके पास क्रियाशील इंसुलिन बनती है। यह आपको NCERT में दे रखा है। क्या दे रखा है भाई? कि शरीर में जब इंसुलिन बनता है तो शरीर में इंसुलिन बनता है तो वो सीधा सीधा सक्रिय इंसुलिन नहीं बनता, वो निष्क्रिय प्रो इंसुलिन के रूप में बनता है। और निष्क्रिय प्रो इंसुलिन की खासियत यह है कि उसमें ए और बी पेप्टाइड के अतिरिक्त सी पेप्टाइड होती है। तो रूपांतरण के दौरान सी पेप्टाइड को हटाया जाता है और रूपांतरण के दौरान सी पेप्टाइड को हटाया जाता है तो जो क्रियाशील इंसुलिन है उसमें दो ही पेप्टाइड्स होते हैं, ए और बी पेप्टाइड, इक्यावन अमीनो अम्ल का इंसुलिन बना होता है। यह तो आपको इन वीवो बता रखा है। फिर आपको यह बता रखा है कि फिर इसको आपने पात्र अवस्था में, लेबोरेटरी में सबसे पहले कैसे बनाया। तो लेबोरेटरी में क्या किया गया बच्चों, यानी पात्रे अवस्था में, पात्रे अवस्था में या जिसे हम कहते हैं इन विट्रो ह्यूमुलिन का निर्माण। तो सबसे पहले एक अमेरिकन कंपनी थी बच्चों, यूएस की कंपनी है जिसका नाम है एली लिली। उन्होंने किस वर्ष में, 1983 में, किसका प्रयोग करके, ई कोलाई बैक्टीरिया का प्रयोग करके ह्यूमुलिन का निर्माण किया था। तो ये आपको सीधा सीधा सवाल बन सकता है, एक फैक्ट है जो आपको ध्यान में रखना है। सबसे पहले अनिल जी, अगर ये प्रो इंसुलिन सक्रिय इंसुलिन के रूप में नहीं बनेगा बेटा तो काम नहीं होगा, फिर ब्लड में आपकी शर्करा का स्तर बढ़ा रहेगा, घट नहीं पाएगा, बिल्कुल डायबिटीज से पीड़ित होंगे। तो आपको ध्यान में रखना है, एक अमेरिकन कंपनी थी, अमेरिकन कंपनी एली लिली है, उन्होंने उन्नीस सौ तिरासी में, 1983 में ई कोलाई बैक्टीरिया के अंदर या ई कोलाई बैक्टीरिया का प्रयोग कर कर ह्यूमुलिन का उत्पादन किया। यह सारा डेटा NCERT में है। अब उन्होंने किया क्या भाई, उन्होंने सिंपल सा क्या किया भाई, ए पेप्टाइड का डीएनए लिया, ए पेप्टाइड को कोड करने वाला डीएनए लिया, बी पेप्टाइड को कोड करने वाला डीएनए लिया, दोनों को अलग-अलग प्लास्मिड डीएनए से जोड़ दिया।
दोनों के लिए अलग अलग क्लोनिंग वाहक लिया प्लास्मिड डीएनए। दोनों को अलग अलग प्लास्मिड से जोड़ा और जोड़ने के बाद किसमें ट्रांसफर कर दिया? ई कोलाई में। हमको पता है ई कोलाई बैक्टीरिया है। बेटा ई कोलाई को ही क्यों लिया? क्योंकि ई कोलाई पर सबसे ज्यादा आनुवांशिक शोध हो चुका है गोपाल जी। ई कोलाई के बारे में हमें सब कुछ मालूम है। तो जिस बैक्टीरिया पर सबसे ज्यादा रिसर्च हो चुकी है, जिस बैक्टीरिया के बारे में हमको सबसे ज्यादा मालूम है, इसलिए उसको प्रयोग करना सबसे आसान है। यह भी सवाल आपसे पूछ सकते हैं कि किस जीवाणु पर सर्वाधिक आनुवांशिक शोध किया गया है। जेनेटिक रिसर्च जो है, biotechnology, जेनेटिक इंजीनियरिंग सबसे ज्यादा किस बैक्टीरिया में की गई है, तो उसका जवाब भी आपको याद रखना है ई कोलाई। अब ई कोलाई आपको क्या करके देगा बच्चों? ई कोलाई आपको ए पेप्टाइड और बी पेप्टाइड बना के दे देता है। ठीक है, ए पेप्टाइड और बी पेप्टाइड आपको किसने बना के दे दिया? ई कोलाई बैक्टीरिया ने। लेकिन वो डाइसल्फाइड बंध नहीं जोड़ सकते, तो डाइसल्फाइड बंध कृत्रिम रूप से जोड़े जाते हैं। आर्टिफिशियली क्या जोड़े गए? डाइसल्फाइड बंध जोड़े गए। और कृत्रिम रूप से डाइसल्फाइड बॉन्ड जोड़कर किसका उत्पादन हो जाता है? ह्यूमुलिन का। तो ये पॉइंट है जो आपको NCERT में दे रखे हैं। इसको देख लेते हैं बच्चों, इसको हम देख लेते हैं ये क्या-क्या दे रखा है। मेडिसिन में ये रहा, तो इधर देख लो भाई, इंसुलिन सबसे पहले दे रखा है। इंसुलिन पहले कहां से निकाली जाती थी? कैटल और पिग से। पहले हम इंसुलिन कहां से निकालते थे? भेड़ और सुअर से निकालते थे। तो जब आप जंतुओं से इंसुलिन निकालकर हमारे शरीर में डालते थे तो उससे एलर्जी होती थी, साइड इफेक्ट्स होते थे, इम्यून रिएक्शंस होते थे। तो फिर अब हमने क्या किया, सबसे पहले तो दे रखा है हमारे शरीर में, हमारे शरीर में इंसुलिन किस रूप में बनती है? प्रो हार्मोन, प्रो एंजाइम या प्रो हार्मोन, जिसे हम कहते हैं, जिसमें एक अतिरिक्त सी पेप्टाइड होता है। ये सी पेप्टाइड मैच्योर इंसुलिन में नहीं होता क्योंकि उसको हटा दिया जाता है। तो यही था, ए और बी श्रृंखलाएं होती हैं जो आपस में डाइसल्फाइड बंध से जुड़ी होती हैं। इंसुलिन प्राक हार्मोन या प्रो हार्मोन के रूप में होता है, और जब ये अतिरिक्त फैलाव होता है जिसे सी पेप्टाइड कहते हैं। फिर ये सी पेप्टाइड परिपक्व इंसुलिन में नहीं होता, परिपक्वता के दौरान इंसुलिन से अलग हो जाता है। फिर कैसे बनाया गया ये देख लो भाई, प्रो इंसुलिन में अतिरिक्त आपके पास ये सी पेप्टाइड है, ये अतिरिक्त, सॉरी, ये हमारे पास अतिरिक्त सी पेप्टाइड है, ये सी पेप्टाइड है, ये आपको दे रखा है ए पेप्टाइड है, और ये आपको दे रखा है बी पेप्टाइड है।
तो जब प्रो इंसुलिन से सक्रिय इंसुलिन बनती है तो सी पेप्टाइड हट जाती है, ए और बी पेप्टाइड से इंसुलिन बनता है। फिर आपके पास दे रखा है कब से पहले किसने बनाई, 1983 में अमेरिकन कंपनी एली लिली ने, अमेरिकन कंपनी है, उन्होंने क्या किया, ई कोलाई को यूज किया, प्लास्मिड में ए और बी जीन्स डाली और उसको डाइसल्फाइड बॉन्ड बनाकर ह्यूमुलिन तैयार कर दी गई। क्लियर है बच्चों यहां तक सबको? बेटा लैक्टैल्ब्यूमिन क्या है बेटा? लैक्टैल्ब्यूमिन एक प्रोटीन है बेटा, और लैक्टैल्ब्यूमिन एक ऐसा प्रोटीन है जिससे दूध की गुणवत्ता बढ़ जाती है। और इस लैक्टैल्ब्यूमिन को कोड करने वाली जीन जो है ना बेटा, वो जंतु एक गाय में डाली गई थी, रोजी गाय में, इस कारण उसकी दूध की गुणवत्ता बढ़ गई थी। ये टॉपिक अपन अब कल देख लेंगे बेटा। तो हमने ये चैप्टर जो है बच्चों लगभग लगभग आधा हमने देख लिया है। अब आगे यानी जो कल वाला लेक्चर है उसमें अब हम जीन थेरेपी जो है, आणविक निदान जो है और ट्रांसजेनिक जंतु है, ये वाले टॉपिक्स जो है हम लोग कल पूरा कर लेंगे। आशा जी बेटा एस I R N A होता है स्मॉल इंटरफेरिंग आरएनए बेटा। ये स्मॉल इंटरफेरिंग आरएनए जो होता है ना, ये डाइसर एंजाइम के काटने से बनता है बेटा। छोटे छोटे आरएनए होते हैं जो आगे चलकर एमआरएनए से जुड़ जाएंगे। ठीक है बच्चों, तो आई होप यहां तक आपको चीजें क्लियर हुई होंगी, यहां तक आपको चीजें समझ आई होंगी, आसान हुआ होगा। अंत में इतना ही बोलना चाहूंगा कि अगर आपको इस सेशन से फायदा मिल रहा है, इस सेशन से आपको रिवीजन आपको और बेहतर हो रहा है, तो जरूर अपने दोस्तों से शेयर कीजिएगा, दोस्तों को इसके बारे में बताइएगा। और जितना ज्यादा आप इसको शेयर करेंगे और लाइक करेंगे उतना ही हमको और ताकत मिलेगी और नई ऊर्जा मिलेगी कि आपके लिए और बेहतर ला सकें। ठीक है, क्लास बेटा टाइम सवा चार बजे से ये क्लास चलती है। ठीक है, तो बाकी का जो टॉपिक है हम उसको कल कंप्लीट करेंगे। ठीक है बच्चों, बहुत बहुत धन्यवाद।